साढ़े छः बज रहे हैं अभी। तो गाइस हम जा रहे हैं आज nainital और ये अपनी हरिद्वार नगरी।
तो गाइस गाड़ी में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गई।
यहाँ शेर वेर है, JIM CORBETT के बीच में रुके हुए हो।
So hello guys, good morning और कैसे हो आप सब लोग। और अभी अराउंड हो रहे हैं साढ़े छः बज रहे हैं अभी एंड मैं निकल चुका हूँ एक ट्रिप पे, वो भी अपनी स्कूटी पे। थोड़ा सा लॉन्ग ट्रिप है। तो मेरे फ्रेंड्स रिस्पना पुल पे वेट कर रहे हैं, मैं लेट हो गया हूँ। मैं आपको आगे बताऊँगा अभी हम कहाँ जा रहे हैं। पहले फटाफट से चलते हैं रिस्पना पुल। So hey guys, welcome back to my channel, you are watching Anirudh Kothiyal vlogs. चलो चलते हैं। तो गाइस पहुंच चुके हैं हम रिस्पना पुल। अब देखते हैं वो कहाँ पे वेट कर रहे हैं। यहाँ तो दिख नहीं रहे, यहाँ पे तो है नहीं भाई। हेलो, मैं यहाँ जी एस आर के बाहर।
थोड़ा सा आगे यार, राइट साइड, ये लेफ्ट साइड में पेट्रोल पंप पे खड़े हुए।
ठीक है ठीक है। सो वो थोड़ा सा और आगे चले गए, पेट्रोल भरा रहे हैं मे बी, तो हम भी वहीं चलते हैं फटाफट से। चलो
हो चलो चलो।
चले। तो गाइस फाइनली हम निकल चुके हैं अपने सफ़र पे। जैसे कि मैंने आपको बोला था आगे बताऊंगा। तो गाइस हम जा रहे हैं आज nainital. जैसे कि मुझ पे बाइक नहीं है तो हमें स्कूटी में ही जाना पड़ रहा है। बाकी हम लोग आठ लोग हैं, तो अभी देखते हैं। अभी तो हम निकले हैं, हैं यहाँ पे जोगी वाला मियाँ वाला पहुँचने वाले हैं। बाकी अब चलते हैं फटाफट। बाकी तीन दिन का ही ट्रिप होने वाला है। तो अभी हम आज जाएंगे, आज फ्राइडे वहीं स्टे करेंगे, कल सैटरडे भी वहीं स्टे करेंगे और संडे को मॉर्निंग में घूम घाम के घर वापस।
सो गाइस हम पहुंच चुके हैं हरिद्वार और जैसे कि आप देख सकते हो, आय हाय तब प्यारा व्यू है। साथ ही साथ हो चुके हैं हमें भोलेनाथ के दर्शन, जय हो। और ये अपनी हरिद्वार नगरी कितनी प्यारी लग रही है और भीड़ अभी भी है वहाँ भक्तों की जो स्नान करने आए हैं। और बाकी एक बार देख लो फटाफट से कितना प्यारा लग रहा है। बाकी किसी दिन हरिद्वार भी आएंगे, अभी तो हमारा nainital का सीन है तो वहीं चलते हैं पहले फटाफट। लेफ्ट टर्न है आगे जाके, हाँ।
यहाँ से इधर से लेना
और nainital है दो सौ तीस किलोमीटर यहाँ से अब। बाप रे बाप, काफ़ी लंबा होने वाला है सफ़र। फ्लाईओवर चढ़ना है कि नीचे लेना है? नहीं चढ़ना है
ना, पीछे से।
तो हमें फ्लाईओवर नहीं चढ़ के नीचे से जाना है या nainital के लिए। तो भाई जो ये रास्ता है यही जाता है। अरे भाई भाई कहाँ आ रहा है यार, हद हो गई भयंकर, देख भी नहीं रहा अपनी साइड। तो हमने सोचा थोड़ी सी अब चाय चुई पी ली जाए, कि आधे बंदों ने तो पीछे ही पी ली रुक के, तो अब हमने सोचा हम भी थोड़ा सा चाय वगैरह पी लेते हैं। भाई अभी तो हम हल्के हल्के चल रहे थे, तुम तो तभी भी नहीं पहुंच रहे भयंकर।
अबे उसका फोन आ गया ना बीच में।
अरे वो उनका कॉल आ गया यार।
तो यहाँ पे हमने लगा दिया गाड़ी और हम यहाँ पे कर रहे हैं अब थोड़ा सा ब्रेकफास्ट। सुबह से हमने कुछ नहीं खाया है ना। क्या मंगाए फिर?
पराठे।
पराठे। सकलानी भाई के ख्वाहिश है पराठे खाने की, तो सबके पराठे कर देते हैं।
रुक जाओ, वो भी आ रहे हैं, नाश्ता नहीं करा उन्होंने।
अरे तो हम तब तक खा लेते ना, हम थोड़ा रुकेंगे।
भाई का लगता है ना, पहले थोड़ा सा स्टार्टर के लिए वो चाय फैन खाएगा, फिर मेन कोर्स के लिए फिर मेन कोर्स के लिए पराठे, अचार,
अच्छा छोले
छोले। वो बहुत भयंकर है भाई उसकी डाइट।
पराठे हो जाएंगे, चार कर दो, चार। कौन से?
आलू के
आलू पराठे।
आलू
आलू के पराठे चार,
चार चाय भी बोल दे,
चार चाय भी कर देना।
साथ में ले आना चाय भी।
तो हमने ब्रेकफास्ट कर लिया है, अब हम निकल रहे हैं। चलो
मत करियो भाई को,
डंबल मंगाए थे ना, उसके साथ फ्री मिले थे।
हाँ तंग मत करियो भाई को रास्ते में।
चलो फिर हम दोबारा निकल चुके हैं।
तो हम नजीबाबाद पहुंच चुके हैं,
भाई कौन गायब है? एक गायब है कोई।
वो रहे आगे। तो यहाँ से हमें लेना है राइट। सो गाइस हमारी एक्टिवा इससे ऊपर नहीं जा रही है अस्सी से, और मैं अस्सी भी इसलिए पेल रहा हूँ क्योंकि रोड खुली है, हाईवे है मस्त वाला प्यारा प्यारा, तो हम थोड़ा पेल सकते हैं। अगर इसी हिसाब से चलते रहे हम तो पहुँच जाएंगे बहुत जल्दी। ये सो गाइस हमने ऑलमोस्ट धामपुर क्रॉस कर लिया है एंड लाइक अभी हमारी स्पीड अस्सी तक है टोटल। हम इस अस्सी में ही चल रहे हैं फ़िलहाल तो, और पेट्रोल भी ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है। फटाफट से, अरे ये कुत्ता कहाँ बैठा हुआ रास्ते में, फटाफट से पेट्रोल पंप ढूंढते हैं पहले फटाफट से और रिफिल करते हैं अपनी टैंक को। तो अब हमने कर ली है स्कूटी चेंज, अब हम बनाएंगे अब इस पे व्लॉग। तो वो लेके जा चुके हैं स्कूटी और हम चलाएंगे बाइक। अरे हाय, स्कूटी पे बैठे बैठे पैर दर्द। चले फिर, कितनी छोटी लग रही है यार ये। ओहो, जितना टाइम हमें भयंकर अस्सी पकड़ने में लगता है, इसने दो मिनट में अस्सी पकड़ ली गाइस। वाह, एटी टू, मज़ा आ गया यार। बाइक ही लेनी पड़ेगी अब लग रहा। बस थोड़ा सा वाइब्रेशन है इसमें, बाकी तो ओवरऑल बढ़िया मज़ा आ रहा है। तो धामपुर के लिए राइड चल जाते हैं, बट हमें जाना है सीधा काशीपुर की साइड। काशीपुर के बाद आएगा बाजपुर एंड वहाँ से ऊपर को करते हैं nainital को। Finally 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 petrol pump मिल चुका है और अब हम पहले भराते हैं पेट्रोल। हाँ हाँ फुल कर दो भाई।
इसे ऐसे पहन लेता हूँ, पट्टा बांध के, है नहीं ठीक लग रहा है ऐसे?
हाँ अरे स्मार्ट भाई स्मार्ट, बिल्कुल।
कान पे कान पे। अबे यार ये तेरे कैमरे में आ गया।
गूगल पे करना है, गूगल पे। तो दोबारा से अब कंटिन्यू करते हैं अपनी जर्नी। पेट्रोल भरा लिया है, दो बारी का भरा लिया है, दूसरी बारी का। राइट यहीं से।
ये खड़े हुए लोग।
सो, भाई हमने फ्रेश वगैरह हो गए हैं, मुंह हाथ धो दिया है, अब हम दोबारा से निकल रहे हैं। बाकी nainital एक सौ पच्चीस किलोमीटर्स बताया।
अभी तो हम दोबारा से ठीक है ठीक है तो बोलो।
चलो <laughs>
हम लोग ये गंदगी से जाएंगे सीधा
nainital जो है कि एक सौ पच्चीस किलोमीटर।
और एक गंदगी आपको दिखाते हैं।
एक गंदगी
तो देख इस, इसको अबे वो अबे वो
सब के सब देख रहे थे पीछे देख।
अंकल जी इसे अपने ऑटो में लगाओ, भयंकर बेस है, मजा आ जाएगा।
तो बाइक को क्या बीच में रखेगा?
सो गाइस nainital है अब एक सौ पच्चीस किलोमीटर्स, तो मे बी दो बजे तक तो हम पहुंच जाएंगे। पहले एक सोच रहे थे, अब दो बजे लग ही रहा है, दो तो बज ही जाएंगे। बाकी चल रहे हैं हल्के हल्के, एंजॉय करते हुए सफ़र को, क्योंकि असली मज़ा तो सफ़र का ही होता है। चलो।
What is up? What is up? Woo! Mister Anirudh Kothiyal. Yeah, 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 yeah. Woo!
करके चल लो।
Canada return.
Of करना इसे
अब मुझे नहीं पता ऑफ कैसे होता भाई। <laughs>
कोटियाल, अरे इसको ऑफ करा दे, यहीं खत्म कर देगा बैटरी इसकी ये भी।
और वो कैसे होता है फिर?
सो, फिर अब गाइस हमने फिर से कर दिया बाइक्स चेंज।
क्या हो गया?
अब ये चला रहा है प्रशांत वाली बाइक और हम चला रहे हैं अब ये वाली। Stand stand stand. अबे यार कैसे है यार, हद हो गई। सो गाइस अब दोबारा से हो गया है प्लान में चेंज। वो भाई चला रहा है एन एस और मैं चला रहा है ये। सो गाइस अब हम चला रहे हैं ये रॉयल इनफील्ड, और ये काफ़ी कंफर्टेबल है compare to N S. N S में बहुत पिछवाड़े दर्द होने लग गए थे, ये तो मक्खन चल रही है बस। देखते काशीपुर तक तो ऐसे ही जाएंगे इसी में ही, अभी फ़िलहाल इसी में चलते हैं। देख रहा तू राइडर। सो गाइस अब nainital ज़्यादा दूर नहीं है यहाँ से। लाइक अभी हमें सीधा सीधा दस किलोमीटर तक इस सीधे रास्ते को फॉलो करना है और उसके बाद शुरू होंगी हमारी वादियाँ पहाड़ों की। फटाफट से ये कवर करते हैं दस किलोमीटर और फिर चलते हैं ऊपर nainital की ओर। चलो। तुड़ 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 ताड़ाना।
A few moments later.
अरे यार इधर लगा दे इधर।
अरे ओए थोड़ा आगे कर दे।
ऊपर से इतना लोड डाल रखा है फिर भी भगा रखी, इतना बैग है उसमें।
डबल स्टैंड बदबू आ रही है जलने की।
अरे वो धक्का मार रहा है।
अबे पानी डालो यार।
हमें तो लगा पवन भाई पहुंच गया, हमें तो लगा पवन भाई पहुंच गया nainital.
अबे यहाँ पे तो आएगी साले, यहाँ पे तो साइलेंसर है उसका, तो आएगी यार यहाँ।
सो गाइस गाड़ी में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गई, हीटअप हो गई बहुत ज़्यादा।
गाड़ी से आवाज करी।
पूरे देहरादून से एंकर अस्सी से नीचे ये पेल ही नहीं रहे, तो गाड़ी हीटअप तो होगी। अरे यार मैंने सोचा ठोक ठाक दी तुमने।
मैं वही देख रहा हूँ, मैंने कहा किक मार रहा था,
<laughs> बंद हो गई गाड़ी।
बोल रहा स्टार्ट नहीं हो रही।
अबे अभी स्टार्ट होगी वो।
अबे अभी मत करियो, अभी मत।
ठंडी होने
ऐसे पेल रखी थी इसने, ऐसे
कोई बोलने तो आ रहे थे पवन भाई को थोड़ा देर होगा, पवन भाई पहले डॉ डॉ डॉ।
पवन
मैंने कहा पवन के बाद चल रहे, ये बोलते हैं भाई आराम से चल रहे, कोई दिक्कत
बोल रहा है एक सौ पंद्रह पहुंचा रखी।
अरे वो वहां पर पहुंचाई थी यार, यहाँ
एक सौ पंद्रह से ऊपर जा ही नहीं रही हो,
क्या पूछिए इनने बुलेट कितनी पहुंचा रखी,
हाँ
एक सौ पंद्रह से ऊपर जा ही नहीं रही हो।
एक सौ पंद्रह से ऊपर नहीं है।
तूने ये कितनी पहुंचाई थी?
उसका मीटर ही खराब है, वह का कबाड़ बुलेट।
समझ नहीं आ रहा एक सौ पंद्रह से ऊपर क्यों नहीं
अबे एक सौ दस पहुंचे हम, एक
अबे
गई यार।
सौ दस एक सौ पंद्रह इसमें बुलेट एक सौ दस एक सौ पंद्रह बहुत होती है साले,
एक सौ दस इससे ऊपर, एक सौ दस से ऊपर थे इसमें।
क्या
बुलेट नहीं हो।
ये दोनों, तुम दोनों, ये हम एक सौ पंद्रह पे चढ़े थे, ये इसको पीछे हम पीछे नहीं कर पा रहे थे।
तो हम इससे ज्यादा थे,
ज्यादा चलते थे भाई, मैं इससे आगे चली नहीं रही गाड़ी। एक सौ
तो तेरा तो मीटर सही होगा।
मेरा तो ठीक था, एक सौ बीस होगी पर
हाँ एक सौ ज़्यादा एक सौ ज़्यादा आए
एक एक सौ चौदह एक सौ चौदह पे रुक गई है।
पर एक सौ बीस से ऊपर नहीं थे हम भी। तो हम कितने थे?
तुम ज्यादा थे हमसे,
हम ज़्यादा थे, हम तो बहुत ज़्यादा थे।
हम तो बहुत ज्यादा थे। अबे हम दोनों ऐसी कर रहे थे कभी मैं आगे कभी ये आगे
हम तो पवन को ढूंढ रहे थे तुम्हें,
तुम दोनों बहुत आगे तुमसे।
कभी मैं आगे कभी ये।
हम
हमने हम तो पवन को ढूंढ रहे थे।
यहाँ शेर वेर है, JIM CORBETT के बीच में रुके हुए हो।
दो तीन घंटे
तो हम क्या कर सकते।
हम पेलते हुए आए, हमने देखा यार, हमने सोचा पहले पवन मिल जाएगा, देखा ये लोग मिले, हमने कहा चलो इसके आगे होगा पवन, क्या आगे देखो तो
अबे हम हल्के हो गए थे, ये पेला इसने शुरू में, वो ना गर्म हो गई गाड़ी, बहुत ज्यादा गर्म हो गई,
मुझे बताओ क्या लग रहा था पवन सबसे। हाँ बहुत लंबा टाइम के लिए पेल दी ना वो, पूरा हाईवे पे पेलते हुए आ रहे भाई अस्सी नब्बे।
अबे हाँ तो भाई स्कूटी है वो थोड़ा। अबे तो सुबह से ही पेले सुबह से ही पेल रहे।
तो बीच बीच में थोड़ा सा हल्की भी करनी पड़ती है ना।
तो और दे उसे चलाने के
अबे तो ट्रैफिक में भी पेल रहा था ये तो।
मैंने तो उसे दी, वो गड्ढों में भी पेल रहा भाई। तो यहाँ पे थोड़ा सा सीन खराब हो गया।
धक्का दे के
तब तो ठीक है, ये तो देख लो कोई।
क्या हुआ?
तो ये साइड लगाने दे, साइड लगाने दे मुझे।
मैंने सबको देखा।
अबे यार
भाई तुमने nainital जाना है नहीं माने तुम्हारा nainital.
जब भाई तेरी गाड़ी सही है, हम चल रहे।
टायर भी पंचर हो गया,
अगर ट्यूबलेस होता ना,
जो जो सुबह जिस सीट पे बैठा था ना वहीं बैठ जाओ, शिफ्ट हो जाओ।
जो ट्यूबलेस वाला होता ना तो हो जाता।
एक गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, एक का टायर पंचर हो।
तक लाने वाले
अभी नहीं होगी स्टार्ट। अब क्या चलो
अबे ये तो ट्यूबलेस नहीं होता ना।
अभी इसका बंदा भी शिफ्ट करो।
चलो
किसी गाड़ी वाले को रोक के पंप मांग के हवा भर देते हैं यार। नटी नहीं घुस रहा तो इसे ही काटना पड़ रहा।
गाड़ी खोलनी पड़ गई है गाइस।
अबे पीछे पीछे से क्यों उठा रहे?
चल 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 चल।